हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं ई सी एस टी टेन में होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की। पहला मुकाबला मोस्ट प्रोबेबली आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया जा रहा होगा। मैंने आपको सेफ टीम प्रोवाइड करवाई थी, मैंने आपको रिस्की टीम प्रोवाइड करवाई थी। रिस्की टीम इतना बढ़िया नहीं कर रही है, सेफ टीम बहुत ज़्यादा बढ़िया कर रही है। एम इकबाल सतहत्तर रन, और अगर आपके अपोनेंट के पास एम इकबाल नहीं है ना तो ये मान के चलो कि भैया आपको नहीं हरा सकता है, कोई भी नहीं हरा सकता है। मतलब अगर आपकी ग्रैंड लीग में सिर्फ और सिर्फ एम इकबाल आपकी टीम में है ना, तो आपकी टीम भैया बहुत ऊपर होगी अभी के लिए। तो मैंने सेफ टीम भी लगा रखी थी, मैंने रिस्की टीम भी लगा रखी थी। रिस्की टीम वाले कॉन्टेस्ट कुछ जीत रहा हूँ, कुछ हार रहा हूँ। रिस्की टीम वाले के साथ क्या था कि भैया उसमें एम इकबाल नहीं है तो वही सामने वाली टीम के पास, अगर सामने वाली प्लेयर के पास एम इकबाल है तो भैया वो जीत रहा है। और जिसमें भी जो मैंने सेफ टीम के साथ जितने भी कॉन्टेस्ट अभी के लिए ज्वाइन करे ना, वो सारे के सारे मैं जीत रहा हूँ। और वो मान के चलो कि एंड तक मैं जीतता ही रहूँगा, क्योंकि सामने वाले प्लेयर्स के पास है नहीं भैया एम इकबाल, सबने रखा नहीं है, तो वो आपको देखकर चलना है। मतलब वही था, पहला मुकाबला खेल रहा है, पहले भी ओपन कर चुका था, इसीलिए मैंने इसे ट्राई करा था। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी इस मुकाबले की बात कर लेंगे, फ़तेह और ये जो इलेवन स्टार्स के बीच में मुकाबला होने वाला है। इलेवन स्टार बॉलिंग से इतना बढ़िया अभी तक कर नहीं पाए हैं। अगर आप देखो तो किसने विकेट लिया है, तो एक टी शाह ने लिया और एक भैया यू रियाज ने लिया। दोनों प्लेयर्स ने विकेट लिया और किसी ने विकेट ही नहीं चटकाई है, तो वो आपको देखकर चलना है। लोकल टाइमिंग के हिसाब से साढ़े दस बजे तीन बजे आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। अब अगर आप देखो स्टार्स, तो स्टार्स की परफॉर्मेंस मुझे तो नहीं लगता अपना पहला मुकाबला जीतेंगे, बहुत कम चांसेस हैं पहला मुकाबला जीतेंगे। पर यहाँ पर फ़तेह के खिलाफ इनके चांसेस हैं कि ये जीत जाएं। क्यों जीत जाएं? क्योंकि फ़तेह भी अपने ना दोनों के दोनों मुकाबले हार कर ही आई है, ज़्यादा बढ़िया फ़तेह की भी परफॉर्मेंस रही नहीं है, तो वो आपको देखकर चलना है। फ़तेह अगर आप देखो तो अपना नीचे वो देख लेंगे किस किस के खिलाफ आ रही है। अब अगर आप देखो तो थोड़े से चांसेस हैं रेन के, और ये चांसेस जो है ना वो बहुत, मतलब मुझे तो ऐसा लग रहा है क्योंकि अभी जैसे धूप निकला करती थी आज के लिए, अभी के लिए यहाँ पर धूप नहीं है। धूप की वजह क्या है, पूरा का पूरा क्लाउडी हो रखा है, तो वो आपको देखकर चलना है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपका सत्रह डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। pitch report की अगर हम बात करें, यहाँ पर बैट्समैन ने देख लो एम इकबाल ने क्या कर दिया है भैया, मतलब सामने वाली टीम की ऐसी तैसी मार दी है। आ, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस है भाई, 91 रन कर गया, मुझे तो ऐसा लग रहा है सेंचुरी मार जाएगा ये बंदा। अब अगर आप देखो तो टोटल एवरेज जो स्कोर्स बन रहे हैं वो बन रहे हैं 103 रन, जो पिछले पाँच मुकाबले यहाँ पर हुए हैं। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग, एक बार चेस करते टीम हार जीती है, चार बार यहाँ पर हारी है। स्टार्स की अगर आप बात करो तो तीसरा मुकाबला भी हारने ही वाले हैं, दो तो पहले हार ही चुके हैं, तीसरा भी मुझे लगता है हार ही जाएंगे। तनवीर शाह एक विकेट और ज़ीरो। उसके बाद आमिर हमज़ा आपके पास है दस और चौबीस, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है आमिर हमज़ा की, इसी के ऊपर है अब टीम के, अगर ये बढ़िया परफॉर्म कर जाता है तो भैया शायद टीम भी बढ़िया परफॉर्म कर जाएगी। ताबिश ने पचास रन करे हैं, उसके बाद आसिफ ने यहाँ पर आठ रन और अट्ठारह रन, फिर उसके बाद आमिर ने चार और छः। उसके बाद अगर आप देखोगे रोहित इस्लाम तीन और एक, उमर रियाज ने एक विकेट अब यहाँ पर भी चटकाई लिया, तीन विकेट यहाँ पर चटकाई और एक विकेट यहाँ पर। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास अली अहमद है, अली अहमद ने दो विकेट चटकाई हैं और अभी पिछले मुकाबले में ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म रहा नहीं है और अभी अभी ना कैच छूटा है इकबाल का। फिर उसके बाद एहसान उल्लाह आपके पास है एक रन, फिर उसके बाद हमज़ा आपके पास है, हमज़ा खान ने दो विकेट और यहाँ पर एक विकेट, उसके बाद ज़ुबैर अहमद ने एक विकेट और अभी अभी कैच छूटा है जुबैर अहमद की बॉलिंग पे, तो आप वो देखकर चलो। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास जुबैर अहमद ने स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाई है, इस मुकाबले में भी स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाई है, अब एंड में तो नहीं करवाएगा, बीच में अभी के लिए बॉलिंग करवा रहा है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ उमेर रियाज आपके पास है, उमेर रियाज यहाँ पर अगर आप देखो तो भैया स्टार्टिंग में बॉलिंग करवा रहा है, डेथ में बॉलिंग करवा रहा है दोनों मुकाबलों में। तनवीर शाह आपके पास स्टार्टिंग में और एंड में, मतलब एंड में बॉलिंग करवाई है, अभी मिडल ऑर्डर में आता है बीच में और उसके बाद आपको डेथ में बॉलिंग करवा कर देता है। नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats देखने को मिल जाएंगे, कोई भी नया प्लेयर आता है आप यहाँ पर आकर स्टैट देख सकते हो। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके फतेह, तो भैया फतेह भी अपने दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आई है। चांसेस हैं कि शायद फतेह ये मुकाबला जीत जाए, क्योंकि इनके पास मुझे ऐसा लगता है ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर है as compare to eleven stars. Happy Singh तीन रन के साथ एक विकेट, अठारह रन, एक बढ़िया पिक है। हैप्पी सिंह क्यों बढ़िया पिक है अगर आप देखो तो पहले मुकाबले में इसने ओवर भी करवाया, दूसरे मुकाबले में ओवर नहीं करवाया, बट अगर ये करवाता है तो बढ़िया इंपॉर्टेंट पिक है। उसके बाद आपके पास आर सिंह राय तेईस रन और पंद्रह रन के साथ एक विकेट, बढ़िया परफॉर्मेंस। उसके बाद तेजविंदर सिंह आपके पास हैं सोलह रन के साथ एक विकेट और यहाँ पर चार रन। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास मजिंदर सिंह लवली हैं, अगर आप देखो तो भैया छः रन के साथ एक विकेट, इसने पहले मुकाबले में ओपन करा था, ग्यारह रन करे दूसरे मुकाबले में, दूसरे मुकाबले में इससे ओपन नहीं करवाया गया। इकबाल आपके पास हैं, इकबाल सात रन और बाईस रन के साथ दो विकेट। उसके बाद अगर मैं बात करूं कुलदीप दो और दो, कुलदीप की परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया नहीं रही है। लखविंदर सिंह विंटी की अगर आप बात करो, पहले मुकाबले में इसने ओपन करा, दूसरे मुकाबले में इसने ओपन नहीं करा। शांतनु शर्मा की अगर मैं बात करूं जीरो रन, अज़म की अगर मैं बात करूं तो अज़म की परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया नहीं रही है। फिर उसके बाद अगर आप देखो तो भैया आपके जगरूप हैं, जगरूप सिंह ने एक भी रन नहीं करा पिछले मुकाबले में। नवाज़ हुसैन आपके पास है, नवाज़ हुसैन ने एक एक विकेट दोनों मुकाबलों में चटकाई है, इसकी परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रही है। अब यहाँ पर अगर आप देखो इकबाल आपके पास हैं, इकबाल ने क्या करा है, स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाई है दोनों मुकाबलों में। एन हुसैन ने पहले मुकाबले में स्टार्टिंग में ओवर करवाया, दूसरे मुकाबले में इसने भैया डेथ में भी बॉलिंग करवाई है, ओपन तो कराई है बॉलिंग के साथ। कुलदीप आपके पास है, डेथ में बॉलिंग करवाई, बट यहाँ पर इसने मिडल ऑर्डर में बॉलिंग करवाई, इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं। एम सिंह लवली अगर आप देखो तो डेथ में बॉलिंग इसने करवाई पहले मुकाबले में, दूसरे मुकाबले में आर सिंह दायद ने करवाई है। तो R Singh Dayat is a good pick, जो आपको ऊपर भी आकर दे रहा है, आपको बढ़िया परफॉर्म करके दे रहा है, तो वो आपको देखकर चलना है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats देखने को मिल जाएंगे। कोई भी नया प्लेयर आता है आप यहाँ पर आकर स्टैट देख सकते हो। अभी के लिए हमारी पहली टीम बहुत ज़्यादा बढ़िया कर रही है, मैं दोबारा कह रहा हूँ क्योंकि भैया एम इकबाल को रखने से ही वो टीम ना बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस दे रही है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास प्लेयर जो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं, जिनके ऊपर आप फोकस कर सकते हो, आमिर हमज़ा आपके पास है, शांतनु ड्रॉप कर सकते हो, एल सिंह आपके पास है, एल सिंह ऊपर नहीं आएगा, अब ये नीचे ही आएगा, तो इसे मैं मेरे हिसाब से ड्रॉप ही कर देना चाहिए। टी कुरैशी आपके पास है, M Singh Lovely is a good pick, H Khan है, फिर विकेट ले गया भैया ये प्लेयर। फिर उसके बाद Happy Singh is a good pick, but main बात क्या है, ये बॉलिंग नहीं करवाएगा, शायद इसके कम चांसेस हैं बॉलिंग करवाने के, तो वो आपको देखकर चलना है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ ऑलराउंडिंग सेक्शन में R Singh Dayat, T Shah, T Singh, Zubair Ahmed. Zubair Ahmed की बॉलिंग पे ना अभी अभी कैच छूटा है, आप ट्राई कर सकते हो अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो R Singh Dayat is a important pick, T Shah आपके पास बहुत बढ़िया है, टी सिंह आपके लिए एक ठीक ठाक पिक रह सकता है। जेड अहमद के ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहा, बट जेड अहमद के ऊपर आपको ग्रैंड लीग में ध्यान देना है, स्मॉल लीग में नहीं। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास यू रियाज हैं, फिर उसके बाद आई वाजिद हैं, ए अहमद हैं, और ए अहमद अभी डेथ में बॉलिंग करवा रहा है, एक भी विकेट नहीं चटकाई है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास नुसैर एन हुसैन है, और भाई साहब अभी अभी एम इकबाल ने मार दिया सेंचुरी, तो वो देखकर चलो कि सौ रन सीधा सीधा आप पॉइंट आगे चल रहे होगे अगर आपने एम इकबाल लिया है, सामने वाले ने एम इकबाल नहीं लिया है। उसके बाद अगर आप देखोगे आपके पास और अब तो वो तो मतलब ख़त्म ही हो गया, वो तो उसने मार ही दिया सबको। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सबसे पहली टीम तो कैप्टनसी जो है यहाँ पर T Qureshi as a captain, vice captaincy I Wajid, R Singh Dayat, T Singh, T Shah, H Khan, फिर उसके बाद एम सिंह लवली, अली यहाँ पर हमज़ा, फिर उसके बाद अगर आप देखो एम रियाज, ए अहमद और उसके बाद एन हुसैन। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league, small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूं कैप्टनसी दे रखी है, वो दे रखी है यहाँ पर ए हमज़ा को, यहाँ पर कैप्टनसी नहीं विकेट कीपिंग दे रखी है। कैप्टनसी यहाँ पर R Singh Dayat, vice captaincy U Riyaz. फिर उसके बाद यहाँ पर टी क्वेश रखे हुए हैं, एच खान है, एच सिंह है, एम सिंह लवली है, टी शाह है, उसके बाद जेड अहमद है, आई वाजिद और एन हुसैन। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।